So hi guys, welcome my channel. मैं सूरज, आप देख रहे हैं के एस आई ट्यूटोरियल। और आज के ट्यूटोरियल में आपको बताने वाला हूं कि दूसरों के वीडियोस को किस तरीके से अपलोड करके हम अर्निंग कर सकते हैं। जी हाँ, आपने बहुत सही सुना है, क्योंकि बहुत सारे लोग यही ढूंढ रहे हैं, बहुत सारे लोग यही चाहते हैं कि हम खुद के कंटेंट ना क्रिएट करें, हम दूसरे के वीडियोज़ के कंटेंट को क्रिएट करके कोई दूसरा कोई क्रिएट किया हो, कोई दूसरा कोई मेहनत किया हो और हम जो है कि उसके वीडियोज़ को अपलोड करके और अर्निंग करें। सो, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बहुत सारे ऐसे कॉन्टेंट हैं ऑलरेडी अवेलेबल हैं, बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं जो कि टू मिलियंस क्रॉस कर चुके हैं। बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं जो कि आप आपने देखा होगा कि जो ज्ञान की बातें मतलब नॉलेज की बातें बताते हैं, हिस्ट्री की बातें बताते हैं और वो दूसरे की वीडियोज़ होती हैं, उनकी वीडियोज़ कुछ नहीं होती। मैं आपको बता रहा हूँ जेन्युइन तरीका कि क्योंकि यहाँ पे आज मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि जेन्युइनली आप किस तरीके से अर्निंग कर सकते हैं। सो, जैसे कि आपको पता होगा कि दो दो मिलियन क्रॉस कर चुके हैं बहुत सारे ऐसे चैनल और वो फ्री में दूसरों के वीडियोस को उठाते हैं और वहाँ से अपनी वीडियोस मतलब अपने चैनल पे अपलोड करते हैं। और वो महीने का जो मैं आपको बता रहा हूँ, महीने का जो कि एक से दो लाख रुपए अर्निंग कर रहे हैं, बल्कि उससे भी ज़्यादा अर्निंग कर रहे हैं और आसानी से जो कि उनको वहाँ से प्रॉफिट हो रहा है उस चैनल से और उस चैनल से बहुत ही अच्छी जो कि एफिलिएट भी कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा स्पॉन्सरशिप भी ले रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें वहाँ से उनको जो कि मिल रही है। तो मैं आपको बताऊँगा कि इस ट्यूटोरियल में कि आप एक्चुअल में दूसरों के वीडियोज़ को अगर आप अपलोड करना चाहते हैं तो YouTube की जो पॉलिसी है उसको देखते हुए आप किस तरीके से अपलोड करेंगे। और जैसे कि आपको पहले पता था कि जो री अपलोडिंग का जो सिस्टम था बहुत ही आसानी से किसी के वीडियोस को हम अपलोड कर लेते थे, कोई इशू नहीं होता था, कोई copyright कोई कुछ भी ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता था। लेकिन आज भी यूट्यूब ने अपनी पॉलिसी में बदलाव तो किया है, लेकिन आज भी उसने आपके लिए एक मौका छोड़ दिया है कि आप किसी के भी वीडियोस को उठा के और यूट्यूब के वीडियोस पे, यूट्यूब के चैनल पे, अपने चैनल पे आप अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करके आप इजीली उस वीडियो से पैसे अर्न कर सकते हैं। सो, यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से आप अर्निंग करेंगे। तो यहाँ पे जैसे आपको पता होगा कि जो कंटेंट पॉलिसी का लागू किया था यूट्यूब की तरफ से, तो वहाँ पे बताया गया था कि आप जो है कि एक शॉर्ट क्लिप आप किसी भी वीडियोस के आप चाहे बात कर लें, मूवीज़ की बात कर लें, या फिर आप बात कर लें न्यूज़ की बात कर लें, या फिर किसी भी ट्यूटोरियल की बात कर लें, उसके ऑडियो नहीं होने चाहिए उसमें। मैं आपको बता रहा हूँ, आप किसी भी ट्यूटोरियल के किसी भी वीडियो के शॉर्ट क्लिप, मतलब यूट्यूब ने ये तो कंफर्म नहीं किया कि आप जो कि तीस सेकंड से ज़्यादा के यूज़ करिए, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ एक शॉर्ट क्लिप जैसे कि एक मिनट का, डेढ़ मिनट का, तीस मिनट का आप हम बात कर लें तो तीस सेकंड का आप वीडियो ज़्यादातर मैं यही रिकमेंड करूँगा कि तीस सेकंड का ये वीडियोज़ उठाएँ। हर एक ट्यूटोरियल में से थोड़ा थोड़ा तीस तीस सेकंड का आप उठा सकते हैं। तो तीस सेकेंड का जो क्लिप होता है उसको आप उठा के आप यूज़ कर सकते हैं और उसको री अपलोड कर सकते हैं। री अपलोड करना जैसे कि आप उसके ऊपर वॉइस ओवर कर सकते हैं, जैसे कि यूट्यूब ने बताया था कि आप किसी भी वीडियोस को वॉइस ओवर दे सकते हैं और वॉइस ओवर देने के बाद आप उस वीडियो को अपना बना सकते हैं, ठीक है। तो वो एक जो है कि एक आपके जो है कि लीगल तरीके से आपके अंडर में आता है और उसको लीगली आप यूज़ कर सकते हैं, उससे मोनेटाइज भी कर सकते हैं और उससे अर्निंग भी कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से अर्न कर सकते हैं। सो ये एक यूट्यूब का बहुत ही अच्छा जो है कि जो है कि एक एक कह लें कि यूट्यूब ने बहुत अच्छा ऑफर दे दिया बाकी सारे क्रिएटर लोग को जो भी जो कि दूसरे को वीडियो से अर्न करना चाहते हैं। तो इसके अलावा अगर आप सोच रहे हैं कि आप जो है कि किसी बॉलीवुड के जो कि मूवीज़ के क्लिप्स उठाना चाहते हैं तो उसके भी क्लिप्स आप ले सकते हैं। न्यूज़ से रिलेटेड कोई क्लिप्स लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। अदरवाइज़ आप जो है कि किसी भी ऐसे जो भी सकते हैं जिनका आप वीडियोस काफ़ी अच्छा लग रहा है तो उनके शॉर्ट क्लिप्स आप जो है कि तीस सेकंड के शॉर्ट क्लिप्स जैसे कि यूट्यूब ने बताया है उसके हिसाब से अगर हम बात करें तो उस तरह के क्लिप्स आप उठा के और उससे जो है कि उसे यूट्यूब पे फिर से आप थोड़ी बहुत क्रिएटिविटी दिखा के और थोड़ा बहुत जो है कि उसके ऊपर काम करके फिर से उसे अपलोड कर सकते हैं, री अपलोड कर सकते हैं, अपने खुद के चैनल पे अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आसानी से वहाँ से उसे मोनेटाइज कर सकते हैं। कोई रेवेन्यू का कोई डर नहीं है, यहाँ पे कोई स्ट्राइक नहीं आता है, कोई भी वो सारी चीज़ें आपको नहीं फेस करनी पड़ेगी जो कि अगर आप किसी दूसरे पर्सन की पूरी की पूरी वीडियोस अगर उठा लेते हैं, कॉपी कर लेते हैं, तो वो जो प्रॉब्लम सॉल्व फेस करना पड़ता है उस उतना फेस नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे टू मिलियन क्रॉस कर चुके हैं। बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जो कि दूसरे को वीडियोस से ही अर्न कर रहे हैं, अपना सिर्फ वॉइस देते हैं, अपनी सिर्फ आवाज़ देते हैं और बाकी वहाँ पे वो कुछ नहीं देते हैं। और उनको जो है कि टू मिलियन किसी का हो गया है, किसी का वन मिलियन हो चुका है। और अर्निंग की हम बात कर ले तो अर्निंग जो है कि बहुत ही आसानी है, पर मंथ जो है कि वन लाख से टू लाख की रुपीज़ अर्निंग करते हैं। तो यही मेरा बताने का मोटिव था और मैं आज आपको यही बता रहा हूँ कि अगर आप जो कि एक यूट्यूबर हैं या फिर आप एक क्रिएटर हैं, अगर आप किसी भी पॉपुलर वीडियोस को, किसी भी एक, एक ट्रेंडिंग वीडियो की हम बात कर लें, उसको अगर आप उठाना चाहते हैं, यूज़ करना चाहते हैं और उससे अर्निंग करना चाहते हैं या फिर आप यूट्यूब से इनफैक्ट अर्निंग करना चाहते हैं, तो आपको सिंपल सा तरीका है कि आप उस किसी भी वीडियो को या फिर उस वीडियो को उठाइए और वहाँ से एक छोटे से क्लिप लीजिए, ज़्यादा आपको बड़ा क्लिप नहीं लेने की ज़रूरत है, छोटा सा क्लिप लीजिए। उस क्लिप को सिंपली क्या करिए, आप जो है कि थोड़ा सा क्रिएटिविटी उसमें अपना दिखा के और थोड़ा सा उसमें जितना कुछ हो सके, जितना कुछ आप उसमें क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं वो दिखाइए और उसको दिखाने के बाद जो है कि आप उसको फिर से री अपलोड कर सकते हैं अपने यूट्यूब पे। बहुत ही आसानी से बहुत ही अच्छी इनकम होगी, बहुत ही अच्छा इनकम आप जनरेट कर सकते हैं, बहुत ही ईजिली आप ऑन कर सकते हैं। सो ये एक बहुत ही बेहतर और बहुत ही अच्छा तरीका है जो कि यूट्यूब पे काम करने का। सो, जो लोग भी सोच रहे थे कि मैं जो है कि दूसरों के वीडियोस को अर्न करूँ, दूसरों के वीडियोस से अपलोड करके मैं अर्निंग करूँ, तो ये तरीका आप यूज़ करिए। लीगली मैं आपको बता रहा हूँ, जो यूट्यूब ने खुद बताया है उसके तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। कोई इसमें जो है कि आ, कोई भी इसमें फेक नहीं है, कोई भी इसमें स्पैम स्पैम नहीं है, कोई भी ऐसी चीज़ें नहीं है। आप जो यूट्यूब का गाइडलाइंस है उसको फॉलो करते हुए आप काम करते रहिए, कोई भी इशू नहीं होने वाला है, ठीक है। सो आई होप जो कि वीडियोस काफ़ी अच्छी लगी हो। हम मिलेंगे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, बात करेंगे और भी नए ट्यूटोरियल के बारे में। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए बाय बाय।